आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि अगर आपके Jio Phone Next में यहाँ पर अगर आपके फ़ोन का Camera Open Nahi Ho Raha है तो ये प्रॉब्लम आप कैसे ठीक कर सकते हैं, आइए आज की इस वीडियो में जानते हैं। यहाँ पर इसके लिए अपने फ़ोन में सेटिंग्स को ओपन करिए और सेटिंग्स में आने के बाद आपको एक ऑप्शन मिलेगा apps and notifications. Apps and notifications पर क्लिक करिए। अब उसके बाद आपके सामने एक ऑप्शन आएगा ऐप इन्फो या फिर एक ऑप्शन आएगा सी ऑल ऐप्स, इस पर क्लिक करिए। आपके फ़ोन के सारे एप्लीकेशंस यहाँ पर आ जाएंगे। अब आपको नीचे स्क्रॉल करने पर यहाँ पर सारे एप्लीकेशन शो हो जाएंगे, बट आपको ऊपर की तरफ आना है और ऊपर आपको मिलेगा कैमरा। तो अपने फ़ोन का कैमरा गो आपको मिलेगा यहाँ पर, इस पर क्लिक करिए। क्लिक करने के बाद एक ऑप्शन आएगा राइट साइड में फोर्स स्टॉप, इस पर क्लिक करिए। उसके बाद ओके बटन पर क्लिक करिए। उसके बाद एक ऑप्शन आएगा परमिशंस, परमिशंस पर क्लिक करिए। अगर आपका कैमरा की परमिशन इस टाइप से यहाँ पर डिनाई है, यहाँ पर इस टाइप से अगर डिनाई है आपकी परमिशन, तो कैमरा परमिशन पर क्लिक करके allow only while using the app select करके बैक आइए। उसके बाद फिर से बैक आइए। उसके बाद आपको मिलेगा स्टोरेज एंड कैशे, इस पर क्लिक करिए। उसके बाद आपको मिलेगा क्लियर स्टोरेज, इस पर क्लिक करिए। उसके बाद ओके पर क्लिक करिए। यहाँ पर ओके करने पर आपका कोई डेटा डिलीट नहीं होगा, कुछ भी डिलीट नहीं होगा। तो बैक आइए। उसके बाद नीचे आपको मिलेगा एडवांस का ऑप्शन, एडवांस पर क्लिक करिए। सबसे नीचे जाइए, आपको मिलेगा ऐप डिटेल्स, इस पर क्लिक करिए। अब आपके फ़ोन में गूगल प्ले स्टोर ओपन हो जाएगा और अगर आपको शो होगा यहाँ पर कोई अपडेट, यानी कि अगर आपके फ़ोन में कोई अपडेट आया है तो अपने फ़ोन को अपडेट कर लीजिए। यहाँ पर आपको ओपन की जगह अपडेट का ऑप्शन शो हो जाएगा, तो आप अपडेट कर सकते हैं अगर शो होता है। उसके बाद आपकी प्रॉब्लम ठीक हो जाएगी। उसके बाद यहाँ पर आप चेक कर सकते हैं आपके फ़ोन का कैमरा यहाँ पर ओपन हो जाएगा। तो इस तरह से आप ये प्रॉब्लम ठीक कर सकते हैं। अगर आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें।